हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम एक डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में, जो कि बहुत ही प्रैक्टिकल भी है, जिसे आपने कहीं ना कहीं फेस किया होगा। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा ही है, तो थंबनेल में देखकर आप समझ गए होंगे कि हम डिस्कस करने वाले हैं reasons for bearing overheating, यानी कि bearing के overheat होने की क्या कारण है। कहने का मतलब क्या क्या पॉसिबल रीजंस हो सकते हैं, क्या क्या पॉसिबल कारण हो सकते हैं जिनकी वजह से bearings जो है वो overheat होती हैं, इसको हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ। वन थाउजेंड से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। Bearing overheating यानी कि bearing का overheat हो जाना, नॉर्मल ऑपरेटिंग टेम्परेचर से अगर उसका टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ गया है bearing का, तब हम ये कहेंगे कि bearing overheat हो गया है। तो चलिए अब बात करते हैं कि आखिर नॉर्मल ऑपरेटिंग टेम्परेचर क्या होता है या फिर मैक्सिमम ऑपरेटिंग temperature limit क्या है bearings के लिए। Normal operating temperature for bearing is 180 degree Fahrenheit और 82.22 डिग्री सेल्सियस, यानी कि अगर इस लिमिट तक आपकी bearing का टेम्परेचर है या फिर उससे कम है तो आपका bearing जो है वो बिल्कुल लिमिट के अंदर चल रहा है और आपके bearing के लिए ठीक है। लेकिन जैसे ही इससे ज़्यादा आपकी bearing की टेम्परेचर बढ़ती है, इसका मतलब वो ठीक नहीं है, उसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स हैं और क्या-क्या रीजंस हो सकते हैं इसके, चलिए हम इस वीडियो में अब डिस्कस कर लेते हैं। तो bearing के overheating का सबसे पहला रीज़न जो है वो है पुअर ल्यूब्रिकेशन। पुअर ल्यूब्रिकेशन कहने का मतलब ये है कि अगर आपके bearing की ल्यूब्रिकेशन अच्छे से नहीं की गई है, ग्रीस ल्यूब्रिकेटेड अगर आपका bearing है या फिर ऑयल ल्यूब्रिकेटेड है तो उसकी क्वांटिटी अगर कम है तो क्या होगा, कम होने की वजह से आपकी रोटेटिंग पार्ट्स के बीच में फ्रिक्शन जो है वो बढ़ जाएगा। फ्रिक्शन बढ़ने की वजह से वहाँ पर हीट प्रोड्यूस होगा और जिससे आपका bearing जो है वो उसका टेम्परेचर बढ़ता जाएगा, bearing हीट होता जाएगा। Bearing का हीट होना बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, इससे bearing की परफॉर्मेंस भी कम होती है, आपके मशीन इक्विपमेंट की भी परफॉर्मेंस कम होती है और उसकी इफिशियंसी भी कम हो जाती है। साथ में bearing की लाइफ और मेंटेनेंस का कॉस्ट सब कुछ बढ़ जाता है, यानी कि bearing का overheat होना एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। अब bearing के overheat होने का दूसरा सबसे बड़ा रीज़न है वो है एक्सेसिव ल्यूब्रिकेशन। ये जस्ट अपोजिट है पुअर ल्यूब्रिकेशन के, यानी कि अगर आपने बहुत ज़्यादा ही ल्यूब्रिकेट कर दिया है आपके bearing को, बहुत ज़्यादा ग्रीस फिल कर दिया है उसके bearing हाउसिंग के अंदर bearings में, तो क्या होगा, जब आपकी bearings रोटेट होंगी तो क्या होगा, उसकी रोटेटिंग एलिमेंट्स जो है वो मूव कर रहे हैं। अब क्योंकि वहाँ पर एक्सेसिव ग्रीस पहले से फिलअप है तो आपकी रोलिंग एलिमेंट्स को एक्सेसिव प्रेशर लगाना पड़ेगा उस ग्रीस को फिर बाहर निकालने के लिए, और क्योंकि वहाँ पर एक्सेसिव ग्रीस पहले से फिलअप है तो वो बार-बार उन कैविटीज़ में अंदर जाएंगी और उसे प्रेशर लगा करके bearings को बाहर निकालना पड़ेगा क्योंकि उसे मूव करना है, जगह बनानी है। तो ये जो प्रोसेस है कंटिन्यू चलेगा, जिसकी वजह से एक्सेस लोड जो है वो जनरेट होगा, एक्सेस प्रेशर जो है वो जनरेट होगा, जिसकी वजह से आपकी bearing की हीट जो है वो बढ़ जाएगी, क्योंकि bearing को अलग से एक्स्ट्रा काम करना पड़ रहा है। तीसरा रीज़न है फॉरेन पार्टिकल या फिर डस्ट एंटर कर गई है अगर आपके bearing के हाउसिंग में, bearing के केसिंग में, तो ये भी एक कारण है जिसकी वजह से आपकी bearing की टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। देखिए, अगर डस्ट पार्टिकल्स आपके ल्यूब्रिकेंट्स में चले गए हैं, ग्रीस के हाउसिंग के अंदर चले गए हैं, तो क्या होगा, ये छोटे-छोटे पार्टिकल्स की वजह से फ्रिक्शन जनरेट होगा, है ना, और ल्यूब्रिकेंट्स की जो प्रॉपर्टी होती है वो भी कम हो जाएगी, यानी कि ल्यूब्रिकेशन प्रॉपर्टी कम हो जाएगी, अच्छे से ल्यूब्रिकेशन नहीं कर पाएगा आपका ल्यूब्रिकेंट्स, क्योंकि उसमें फॉरेन पार्टिकल्स एंटर कर चुके हैं और जिसकी वजह से फ्रिक्शन बढ़ जाएगा और फ्रिक्शन बढ़ने की वजह से हीट बढ़ जाएगा और एज अ रिजल्ट आपकी bearing का टेम्परेचर बढ़ जाएगा। चौथा रीज़न है bearing overheat होने का, वो है हाई लोड। देखिए, किसी भी bearing को डिज़ाइन किया जाता है, bearings में डिज़ाइन लोड पहले से दिया होता है कि उसका बेसिक डायनामिक लोड रेटिंग कितना है और बेसिक स्टैटिक लोड रेटिंग कितना है। फॉर एग्जांपल बाईस दो सौ पंद्रह bearing है, इसमें बेसिक डायनामिक लोड दी होती है 217 किलो न्यूटन, जबकि बेसिक स्टैटिक लोड रेटिंग दी होती है 240 किलो न्यूटन, यानी कि ये इसकी डिज़ाइन वैल्यू है, इतने के लिए ये bearing जो है वो सही है। लेकिन अगर इससे ज़्यादा लोड वहाँ पर अप्लाई होगा उस bearing में, तो एज अ रिजल्ट आपकी bearing का टेम्परेचर राइज होगा और bearing overheat हो जाएगा। पांचवा रीज़न है हाई स्पीड। जैसा कि हाई लोड था वैसे ही हाई स्पीड भी है। Bearing के लिए फॉर एग्जांपल बाईस दो सौ पंद्रह के लिए आपकी जो लिमिटिंग स्पीड होती है वो 6300 रिवॉल्यूशन पर मिनट होती है, यानी कि 6300 आरपीएम। और रेफरेंस स्पीड यानी कि इसके लिए मोस्ट सूटेबल स्पीड जो होता है वो है 4800 आरपीएम, यानी कि 4800 रिवॉल्यूशन पर मिनट। अब अगर आपकी bearing की आरपीएम इसको, इस लिमिट को एक्सीड कर लेती है, यानी कि इस लिमिट से ज़्यादा स्पीड में चलेगी, तो भी आपकी bearings जो है वो हीट होने लग जाएगी और वो भी overheating होने का एक कारण है।
bearing overheat होने का छठवां रीज़न है मिस अलाइनमेंट्स। जिस शाफ्ट में आपकी bearing माउंटेड है, अगर वहाँ पर मिस अलाइनमेंट्स हैं, मिस अलाइनमेंट्स होने की वजह से क्या होगा, bearing में यूनिफॉर्म लोड नहीं लगेगा, यानी कि bearing के किसी पॉइंट्स में लोड ज़्यादा लगेगा, किसी पॉइंट पे लोड कम लगेगा, जो कि टोटली अफेक्ट करेगा आपके bearing के ऑपरेटिंग को, और जिसकी वजह से क्या होगा, आपका bearing का टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज होगा और bearing में overheating की प्रॉब्लम सामने आएंगी। सेवन्थ रीज़न है, यानी कि सातवां रीज़न जो है वो है लूजनेस। अगर देखिए आपने bearing को फिट किया है, अच्छे से फिट नहीं हुआ है, अगर आपका स्ट्रेट बोर bearing है यानी कि डायरेक्ट शाफ्ट में फिट हुआ है, अगर आपकी शाफ्ट की मशीनिंग ज़्यादा हो गई है यानी कि डाया कम हो गया है, आपका bearing लूज फिट है, तो क्या होगा, bearing अच्छे से माउंट नहीं होगा, है ना। और दूसरी चीज़, अगर स्लीव वाली आपकी bearing है तो अगर आपने स्लीव या फिर चेक नट को अच्छे से टाइट नहीं किया है, वो भी लूज़ है, तो क्या होगा, एक रिलेटिव मोशन होगा शाफ्ट में और आपकी bearing में रिलेटिव मोशन होगा, क्योंकि वो अच्छे से फिक्स नहीं है, और उस रिलेटिव मोशन होने की वजह से वहाँ पर फ्रिक्शन, हाई फ्रिक्शन जनरेट होगा यहाँ पर, और उस हाई फ्रिक्शन की वजह से हाई हीट जनरेट होगा, जिसकी वजह से आपके bearing का टेम्परेचर बढ़ता जाएगा और bearing overheat हो जाएगा और bearing बहुत जल्दी फेल होता है इस कंडीशन में। तो इसलिए बहुत ही ज़रूरी है कि जब भी आप किसी bearing को फिट करें, इंस्टॉल करें, उसको प्रॉपरली करें, बहुत ही सही तरीके से करें, अच्छे से फिट करें उसे, जिसकी वजह से ऐसे प्रॉब्लम्स जो हैं आपको देखने को ना मिले। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ इंपॉर्टेंट रीजंस bearing overheating होने के, यानी कि bearing के overheat होने के कुछ मेन रीजंस। अगर आपको लगता है इसके अलावा भी और कोई रीजंस होते हैं तो आप उसे कमेंट करके बिल्कुल बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।